हेलो गाइस, इस रेसिपी के लिए सबसे पहले हमने एक पैन में एक कप पानी बॉईल कर लिया था। जब पानी अच्छे से बॉईल हो जाए तो हमें उसमें उसी की आधी यानी आधा कप सूजी डालनी होगी। सूजी डालते डालते हमें उसे अच्छे से घुमाना होगा ताकि लम्स ना पड़े। और जब इसका पानी ड्राई हो जाए यानी कम्प्लीटली सूख जाए तब इसका फ्लेम ऑफ कर देना है। ये दिखने में कुछ इस कंसिस्टेंसी की होगी। अब जब ये ठंडा हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे एक से दो बॉईल किए हुए आलू। फिर इसमें ऐड करेंगे आधी कटी हुई हरी मिर्ची, आधा चम्मच रोस्ट किया हुआ जीरा, थोड़े से चिली फ्लेक्स और तीन चौथाई चम्मच चाट मसाला, नमक और कटा हुआ हरा धनिया। इन सबको डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करना है। आप चाहें तो इसे हाथ से भी अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। तो मसाला बनके रेडी है। अब इस मसाले को सेट करने के लिए आप कोई ट्रे या फिर प्लेट ले सकते हैं। अब इस प्लेट पे सारे मसाले को डालते हुए हमें उसे अच्छे से सेट करना है। इसे सेट करने के लिए हमें इसे बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, ना ज़्यादा पतला रखना है। नेक्स्ट मैंने यूज़ किया है यहाँ पे कुकी कटर। अगर आपके पास ये ना हो तो आप कुछ भी ले सकते हैं या फिर सिंपल नाइफ से भी इसे कट कर सकते हैं। इस कुकी कटर की हेल्प से मैंने इसे हार्ट शेप में कट कर लिया है और इसी तरह मैंने बाकी के सारे भी कट कर लिए हैं। इन हार्ट शेप वालों को हम तलेंगे और बचे हुए मिक्सचर से मैंने बनाए हैं स्क्वायर शेप की कटलेट्स, जिन्हें हम बिना तले बनाएंगे। अब इन हार्ट शेप वाले cutlet को सबसे पहले हम तल लेते हैं। इन्हें हमें दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक तलना होगा।
और फाइनली ये तल के रेडी हैं। बाकी बचे हुए कटलेट्स के लिए हमने नॉन स्टिक पैन को हीट कर लिया था और उस पर ऑयल स्प्रेड करेंगे। अब इन पर रखेंगे एक एक करके हम कटलेट्स। फिर जब ये cutlet एक तरफ से अच्छे से रोस्ट हो जाए उसके बाद हम इन्हें फ्लिप करेंगे। इसे इस तरह बनाने से इसमें बहुत कम ऑयल लगता है। अब ये दोनों तरफ से अच्छे से बन चुके हैं और अब इनका कलर भी बहुत अच्छा गोल्डन ब्राउन आया है। सो फाइनली हमारी ये cutlet भी बन के रेडी हैं। अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। एंड आप एंजॉय कर सकते हैं इन कटलेट्स को हरी चटनी या फिर टमाटो केचप के साथ में।